Hello Dosto, government ने एक Aadhar card का नया पोर्टल शुरू किया है जिसमें आप घर बैठे अपने Aadhar card में mobile number को Link करा सकते हैं बिना आधार सेंटर पर जाए। तो कौन सा है वो पोर्टल और कैसे Link करना है, क्या इसका प्रोसेस रहने वाला है और कौन सी वेबसाइट है, इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल्स के साथ बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप कंटिन्यू देखते जाइएगा। उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।
Aadhar card में घर बैठे mobile number link करने के लिए आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल में टाइप करना है U I D A I और क्लिक कर देना है। उसके बाद जो U I D A I की ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपनी पसंदीदा लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। हम यहाँ पर इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको you I D A का पोर्टल लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पर नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आधार सर्विस का। यहाँ पर मैं आपको जूम करके बता देता हूँ कि यहाँ पर साफ एक लिंक मिलेगी वेरीफाई एन Aadhar नंबर। इस लिंक पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने आधार का एक ऑफिशियल पोर्टल लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद नीचे की तरफ में आना है आपको और एक ऑप्शन मिलेगा चेक आधार वैलिडिटी का। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ऐसा डैशबोर्ड मिलेगा। यहाँ पर आपको अपना Aadhar card नंबर देना होगा और कैप्चा कोड डाल के प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। चलिए हम यहाँ पर जो है अपना Aadhar card number फिल कर देते हैं। Aadhar card नंबर डालने के बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ में एक कैप्चा कोड है, वह कैप्चा कोड आपको यहाँ पर डालना होगा, same to same. Captcha code डालने के बाद दोस्तों आपको प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका mobile number कौन सा लिंक है Aadhar card में, यहाँ पर शो हो जाएगा। और दोस्तों अगर आपका mobile number link नहीं होगा तो यहाँ पर not link लिखा हुआ आ जाएगा। तो कैसे आपको घर बैठे मोबाइल नंबर को लिंक करना है वो मैं आप ये आपको बता देता हूँ। इसके लिए एक दूसरा पोर्टल है जो कि आपको इस पोर्टल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहाँ पर क्लिक करके डायरेक्ट आप इस पोर्टल पर आ सकते हैं। इस पोर्टल में आप ऊपर की साइड में देखेंगे दोस्तों कि आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्विस रिक्वेस्ट का, नॉन I P B customer के ऑप्शन पर क्लिक करना है और डोर स्टेप बैंकिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने सर्विस रिक्वेस्ट फॉर्म आ जाएगा। उसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे कि आधार मोबाइल अपडेट का एक ऑप्शन आ जाएगा, लिंक आ जाएगी। यहाँ पर आपको ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। नीचे की तरफ आएंगे, आपको इस छोटा सा फॉर्म है जो कि आपको ऑनलाइन ही घर बैठे फिल करना होगा। सबसे पहले आपको अपनी जो है सेल्यूलेशन जो है यहाँ पर फिल करनी होगी। उसके बाद आपको अपना नाम डालना होगा जो कि आपके Aadhar card में है, लास्ट नाम भी यहाँ पर डालना होगा। उसके बाद जो mobile number आप लिंक करना चाहते हैं वह mobile number आपको डालना होगा, ईमेल आईडी डालनी होगी। उसके बाद आपको अपना प्रॉपर एड्रेस देना होगा जो कि आपके Aadhar card में दिया हुआ है।
उसके बाद आपको अपना एरिया का पिन कोड नंबर डाल देना है। जैसे ही आप पिन कोड नंबर डाल देंगे आपके नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस का नाम यहाँ पर शो हो जाने लगेंगे। जो भी आपका नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस है उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे आपके सामने जो आपका पोस्ट ऑफिस का सारा एड्रेस का डिटेल्स है वो ऑटोमेटिक शो हो जाएगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको स्पेसिफिक रिक्वेस्ट डालनी होगी, जहाँ पर आपको लिखना होगा Aadhar card mobile number update. कुछ इस तरीके से जैसे मैं आपको लिख कर बता रहा हूँ वैसे ही आपको यहाँ पर टाइप करना है आपके अपने लैपटॉप क्रोम ब्राउजर में। ठीक है दोस्तों, उसके बाद नीचे I agree consent का ऑप्शन है, इस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे की साइड में जो कैप्चा कोड दिया गया है उससे आप रिफ्रेश करके अगर समझ में ना आए तो रिफ्रेश भी कर सकते हैं और यहाँ पर कैप्चा कोड डाल देना है। और साइड में जो बटन है सबमिट का, इस सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने your submission has been successful लिखा हुआ आ जाएगा। आपका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। कुछ दिनों में आपका आधार सेंटर वाला सीधा आपके घर पर आएगा और आपका मोबाइल नंबर अपडेट कर देगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा।